हेलो दोस्तों, Suhana Kitchen में आपका स्वागत है। आज टमाटर से अचार बनाएँगे। मार्केट में बहुत अच्छे टमाटर मिल रहे हैं सस्ते। देखिए, हम एक किलो टमाटर ले लिए हैं और इसको ऊपर का काट देंगे। अब बड़े बड़े पीस में काट लेंगे। एक टमाटर के चार पांच टुकड़े कर लेंगे। ऐसे ही सब काट लेंगे हम, बड़े बड़े टुकड़े कर लेंगे। और हम एक पैन ले लिए हैं, इसमें हम चार बड़े चम्मच तेल डाल लिए हैं। पैन में गरम होने देंगे। अब इसमें आधा टीस्पून हींग हम डाल दिए हैं, दो चम्मच सरसों दाना, दो जीरा है एक टीस्पून हम डाल दिए हैं, अजवाइन एक टीस्पून है, सौंफ है, सौंफ से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और करेल, मगरेल जिसको बोलते हैं, और चार सौ चार से पाँच लाल मिर्च ले लिए हैं। अच्छे से लाल होने देंगे सब मसाले को। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। अब इसमें सब टमाटर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको भून लेंगे। अच्छी तरह से चला लेंगे, सब जगह मसाला तेल में हो जाए। फिर इसको ढक के सॉफ्ट होने तक, टमाटर के सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। ये देखिए सॉफ्ट हो गया हमारा ये टमाटर। अब इसमें हम इमली का पेस्ट डालेंगे दो चम्मच। इससे अच्छा खट्टा मीठा टेस्ट आता हैगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका। तो हम दो चम्मच डाल दिए हैंगे, अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें सूखा मसाला डालेंगे, हल्दी पाउडर एक टीस्पून, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और नमक हम तीन टीस्पून डालेंगे। आप अपने स्वाद अनुसार डालिए, क्योंकि ये tamatar ka achar है तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, ख़राब नहीं होता है इससे। तो इसको अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से चला के इसको देखिए मसाला मतलब टमाटर एकदम भुंज गया है, तेल ऊपर आ गया है, तो समझिए गल गया है, एकदम रेडी है खाने के लिए। इसको कंटेनर में भर के रखिए, फ्रिज में रख के खाइए। तीन से चार महीने तक आप इसको स्टोर कर लीजिए फ्रिज में रख के। और कंटेनर आपके पास कांच का कंटेनर हो तो उसमें स्टोर करके फ्रिज में रख के खाइए। और बताइए कैसा बना, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए कैसा आपको लगा। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं। Thank you.